एपिसोड ट्वेल्व, पेशकश मीरे कारवां। क्या वाकई उसी तातार से मोहब्बत हो गई थी? थियोडोरा को, बल्कानी इजाबेला को, एक गुमनाम तातारी से मोहब्बत। अचानक घोड़े ने ठोकर खाई। थियोडोरा को झटका लगा और वो तातार से लिपट गई। उसे यूँ महसूस हुआ जैसे वो अजनबी महसूसात और गैर मानूस जज्बात की एक मुकम्मल दुनिया से लिपट गई हो। एक आग थी जिसकी सरूर आगही तपिश ने उसे मुसर्रत की फरावानी से बेहुद कर दिया। तातार ने घोड़े की लगामें खींची। थियोडोरा ने उसके कंधे के ऊपर से अपने सामने निगाह डाली। तातार घोड़े को हानका जोसफिया की तरफ़ मोड़ रहा था। थियोडोरा ने महलूद जज्बात में उलझ कर कहा, ठहरो। घोड़ा रुक गया। तातार ने पीछे मुड़कर देखा। अपनी उमंगों और महसूसात की रंगीनी ने थियोडोरा के चेहरे को इस कदर हसीन और दिलफरेब बना दिया था कि तातार उसे देर तक हैरत और सकते के आलम में देखता रहा। फिर पूछा, क्यों? तुम कहाँ जा रहे हो? जहाँ से हम चले थे? मैं वहाँ वापस नहीं जाना चाहती। तो फिर? घोड़े की लगाम एड्रीना की तरफ़ मोड़ो। एड्रीना की तरफ़? थियोडोरा की नज़रें तातार के चेहरे पर थीं और वो उसकी निगाहों में झाँक रही थी। उसने मुँह से कुछ न कहा, सिर्फ़ असबात में अपना सर हिला दिया। तातार संजीदा हो गया। उसने भी मुँह से कुछ न कहा, अलबत्ता अपनी नज़रें थियोडोरा की हसीन आँखों में पेवस्त कर दी। दोनों देर तक एक दूसरे को देखते रहे और फिर दोनों एक साथ मुस्कुरा उठे, जैसे एक दूसरे के दिल की बात समझ चुके हों। तातार ने हानगाहे जोसफिया के रास्ते से हटकर अपना घोड़ा नदी के किनारे एड्रीना की शाहरा पर डाल दिया और उसके सुमों से उड़ने वाला गर्दो गुबार बादल की तरह हानकाहे जोसफिया पर छाता रहा। दसवां बाब, सांता मैरीनिया। तातार दो छोटी छोटी चट्टानों के दरमियान एक ऐसे चश्मे के किनारे रुका, जिसने आबशार की सूरत एख्तियार कर ली थी। पहले तो वो खुद नीचे उतरा, फिर थियोडोरा को उतरने का इशारा किया और वो घोड़े के पास इसलिए खड़ा था कि उतरते वक्त थियोडोरा की मदद करे। मगर उसने दूसरी तरफ़ छलांग लगा दी, गिरी, फिर संभल कर उठ खड़ी हुई और अपने कपड़े झाड़ते हुए बोली, मैं अपने आप उतर सकती हूँ। तातार ने कुछ ख्याल न किया। उसने घोड़े को दरख्त के साथ बाँध दिया। जीन उतारी और थियोडोरा की तरफ़ देखकर कहने लगा, रात गुजारने के लिए ये जगह कैसी रहेगी? अगर तुम अपने फैसले से पहले मेरी राय दरियाफ्त की होती तो ज़रूर जवाब देती। गोया नवाबजादी को ये जगह पसंद नहीं, उसने जीन नीचे रखते हुए कहा, है या नहीं? थियोडोरा ने पत्थर की सिल पर बैठते हुए कहा, तुम अपना काम किए जाओ। तातार ने अपने इर्द गिर्द चारों तरफ़ देखा। चाँद पहले से ज़्यादा बुलंद हो चुका था। चांदनी किरणें बखेर रही थी। वो आगे बढ़ा, लकड़ियाँ जमा की, आग जलाई, थैले में से गोश्त निकाला और इस अंदाज में थियोडोरा के सामने रखा कि वो उसे देख सके और उसे दरियाफ्त किया।
नवाबजादी को भुना हुआ गोश्त भाता है ना? थियोडोरा ने गोश्त को देखा और दूसरी तरफ़ मुँह फेरते हुए कहा, बशर्ते के भुना हुआ हो? तातार ने आग की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, भून लीजिए। मैं? नहीं, थोड़ी सी तकलीफ़ तुम कर लो। मैं नवाबजादी से बार बार अर्ज़ कर चुका हूँ कि जब औरत की खिदमात मुयस्सर हो तो मुझे औरतों वाले काम करते हुए घिन आती है और मुझे मर्दों के सामने औरतों वाले काम करने से कोफ्त होती है। थियोडोरा ने शोही से कहा, बहुत खूब। तातार ने उठते हुए कहा, मैं थोड़ी दूर इधर उधर घूमता हूँ, आप तन्हाई में औरतों वाले काम कर लीजिए। तातार थियोडोरा की तरफ़ देखे बगैर एक तरफ़ चल दिया। वो इस वक्त सारे कोहस्तान का तन्हा मालिक नहीं तो और क्या है? कोई ऐसा है जो तातार के इस ख्याल की तरदीद कर सके? अगर किसी को शक हो तो वो इस हसीन बलकानी मलका थियोडोरा से पूछे, जो इस बेताज बादशाह के लिए अपनी ममलिकत में शिकार किए हुए हिरन का गोश्त बड़े ही प्यार से भून रही थी। मलका, न जाने तातार का दिल क्यों बलियों उछल रहा था, वो मुस्कुराना चाहता था। गोया उसे गाना आता तो वो झूम झूम कर गाता, गा गा कर झूमता। उसने अपनी बांसुरी निकाली और अपने वतन के मशहूर लोकगीत की धुन बजाने लगा। उस गीत की जो आमतौर पर शादी ब्याह और खसूसियत के साथ किसी कबीले की दुश्मन कबीले पर शानदार फतह के जश्न पर गाया जाता है। कोहिस्तान के दरमियान वादी के सकूत में उसकी आवाज़ हवा के लहरों के सरसराते हुए इंतहाई लतीफ़ हैजान पुरसवार होकर जैसे दुनिया के चारों कोनों तक मुंतशिर हो रही थी, जैसे एक शहनशाह रूए ज़मीन पर अपनी फरमा रवाई का ऐलान कर रहा था। हूरें उसकी हमनवा थी, चाँद और सितारे नाच रहे थे। ये आवाज़ थियोडोरा के कानों से भी टकरा रही थी। तातार की मुसर्रत ने उसे गमों से आशना कर दिया। कहाँ वो नवाबजादी जिसकी खिदमत के लिए कई कनीज़ें दस बस्ता हाजिर रहती थीं, आज वो जंगल में उस शख्स के लिए गोश्त भूनने पर मजबूर थी जो कल तक खान का जोसफिया का मामूली चौकीदार था। उसे हंगरी का शाही महल याद आ गया, कुस्तुनतुनिया के हरम का जश्न याद आ गया। जूलियन, हनियाड़ी और कैसरे मैनुअल उसके सामने दस बस्ता हाजिर थे। वो रोना चाहती थी। वादी का सुकूत, सितारों की चश्मक और चांदनी का तंज, हर चीज उसकी बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। तातार जब काफी दूर तक घूमने के बाद वापस आया तो उसे यूँ मालूम हुआ जैसे थियोडोरा उसको आते देखकर अलाव से हट गई थी। आग बदस्तूर रोशन थी, मगर गोश्त वैसे का वैसे ही रखा था। उसने खामोशी से माहौल का जायजा लिया और थियोडोरा की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करने के लिए जोर जोर से बुने हुए गोश्त की खुशबू सूंघने लगा। लेकिन जब थियोडोरा ने उसकी कोई परवाह न की तो वो भी उसे बिल्कुल नज़रअंदाज करता हुआ जीन पर सर रखकर खामोशी से लेट गया।
न जाने ये माहौल का असर था या गम की शिद्दत, ज़िंदगी के गुजरे हुए लम्हात की याद थी या तातार ने नादानिस्ता अपनी बांसुरी की जहरीली लय से उसका दिल दुखाया था। बहरहाल थियोडोरा आज उसे बेहद मलूल नज़र आई। उसके अंदाज से ज़ाहिर होता था कि वतन की याद, अजीज़ों से दूरी और मुस्तकबिल की गैर यकीनी कैफियत पर उसका दिल रो रहा है। उसने ना कुछ खाया ना पिया, वो शायद अब तक रोती रही थी। तातार एक बेकस औरत की यह हालत बर्दाश्त न कर सका और थियोडोरा के गम को मज़ाक की नज़र करते हुए बोला, खाली पेट रहने से गशी के दौरे पड़ने का एहतमाल है। यहाँ खुद मुझे भूख की वजह से गश पर गश आ रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि तातार कुछ देर खामोश रहकर फिर बोला, खामोश रहकर सोचना एक ऐसे इत्मीनान की दलील है जो सिर्फ़ पेट भर जाने के बाद मुयस्सर आता है। वो तातार के जज्बात और महसूसात की संगीनी से तड़प उठी। उसने जल कर कहा हाँ मैंने पेट भर लिया है। अच्छा जनाब, तातार हंस कर उठ बैठा। तो गोया हाँ में पेट भरा है आपने? ख्वाब पर ईमान रखना इस बात का सबूत है कि वो एक न एक दिन ज़रूर शर्मिंदा ताबीर होकर रहेगा। ख्वाब के शर्मिंदा ताबीर होने तक ज़िंदा रहना है तो मुमकिन है, मगर भूख से ज़िंदगी का रस खुश्क हो जाता है। भूख से हरकत कल्ब बंद हो जाती है। मैंने लोगों को भूख से पागल होते भी देखा है। मर्द होते होंगे, औरतें भी हो जाती हैं। थियोडोरा तनकर खड़ी हो गई। संजीदगी के गाजे से उसका चेहरा तमतमाने लगा। उसे जज्बात की शिद्दत से मगलूब होकर कहा, तुमने औरतें देखी कहाँ हैं? देख रहा हूँ, देख चुका हूँ। शुक्र है कि उसे समझ नहीं सके। समझने की कोशिश भी ना करूँगा। वो दोबारा लेट गया और आँखें बंद कर ली। मगर थियोडोरा उसके जहन के पर्दे पर अपने नस्वानी वकार के साथ रक्स करने लगी। वो जिस कदर थियोडोरा से बेनियाज होने की कोशिश करता, वो उसी कदर उसके दिलो दिमाग पर मुसल्लत होती जा रही थी। उसे वाकई थियोडोरा से मोहब्बत हो चुकी थी। उसने बार बार उठने की कोशिश की, उसकी ख्वाहिश थी कि गोश्त भूने और बड़ी आजिज़ी के साथ थियोडोरा के सामने पेश कर दे, मगर उसकी रगों में तातारी खून जोश मार रहा था। उसे मारूसी तौर पर बाज ऐसे नज़रिए वदियत थे, जिनके असर से वो किसी के सामने झुकने की जिल्लत बर्दाश्त न कर सकता था। जो कौम आज तक खुदा के सामने न झुक सकी, उसका एक फ़र्द, एक आम इंसान, एक औरत के सामने किस तरह शिकस्त तस्लीम कर लेता। उसे थियोडोरा से मोहब्बत थी, मगर ऐसी मोहब्बत जो आज तक मुहज़्ज़ब और मुतमद्दन दुनिया में ज़ाहिर न होने पाई थी। अछूती और बेमिसाल मोहब्बत वो अपने दिल पर जबर करना भी जानता था। उसकी मोहब्बत एक ऐसे मासूम बच्चे की मुस्कुराहट की तरह थी जो रात की तारीकियों में उस वक्त मुस्कुरा उठता है, जबकि उसे ना माँ देख सकती है ना बाप। वो ज़ाहरी तौर पर थियोडोरा से बेनियाज होकर सो गया।
तातार के खामोश हो जाने से माहौल पर जो सुकूत तारी हो गया था, थियोडोरा उससे खौफ महसूस करने लगी। तातार की खामोशी से गोया सारी कायनात खामोश हो गई थी। थियोडोरा के जज्बात और महसूसात की दुनिया खामोश हो गई। क्या वाकई मोहब्बत नज़रियात और इत्तकादात के तजाद का नाम है? वो तो आज तक यही सुनती आई थी कि मोहब्बत उन दो दिलों में पैदा होती है जिनके जज्बात और महसूसात एक से हों। वो सोचने लगी कि आखिर उसमें और तातार में ऐसी कौन सी कदर मुश्तरक है जिसे दोनों दिलों को एक ही सिलसिले में परो दिया है। कहीं उसकी उमंगों की तरह उसकी मोहब्बत भी सारी दुनिया से मुख्तलिफ तो नहीं। कहीं ऐसा हुआ तो ये बहुत बड़ा जुल्म होगा। अगर जूलियन की इजाबेला को तातार से मोहब्बत हो गई तो वो उसके खिलाफ बगावत करेगी। बगावत उसकी ज़िंदगी में कोई हकीकत नहीं रखती जिसे हनियाड़ी और कैसर मुतासर न कर सके। उसे दुनिया की कोई ताकत मरूब नहीं कर सकती। उसे नींद क्यों नहीं आती? बार बार तातार का ख्याल उसके दिल में तूफान क्यों बर्पा कर रहा है? अगर वो भूखा है तो मैंने भी तो कुछ नहीं खाया। अगर उसे मेरी मौजूदगी में औरतों वाले काम करने से शर्म आती है तो मुझे भी। मगर इस बेकार बहस से क्या फ़ायदा? जो शख्स लतीफ़ जज्बात से महरूम है, उसके ख्याल को अपनी ज़िंदगी का बोझ क्यों बनाया जाए? वो क्यों जाग रही है? उसे किस शय की ज़रूरत है? आज दफ्तन उसके सुकून के हराटे किसने लूट लिए? अगर जूलियन अपनी इजाबेला की मजबूरियां और माजूरियां देख सकता तो अपना सर पीट कर रह जाता। खुद थियोडोरा के भी यही जी चाहता था कि वो जिस चट्टान से सहारा लिए लेटी है उसके साथ टकराकर अपना सर फोड़ डाले। वाकई तातार ने उस पर जादू कर दिया था। कैसर और हनियाड़ी पर जादू करने वाली जादूगरनी पर तातार का जादू चल चुका था। और जादूगर किस बेनियाजी से सो रहा था। तातार का एक एक उज़्व आसूदा था और चांद की रोशनी पत्तों से छन छन कर उसके चेहरे को दिलफरेब बना रही थी। थियोडोरा उसके करीब आई। ये मोहब्बत थी या नफरत? जोसेफिया का चौकीदार पहाड़ों से गिरी हुई खौफनाक वादी में सो रहा था और मसीहियत की मुहाफिज हंगरी और कुस्तुनतुनिया के तख्तो ताज पर ठोकर मारने वाली थियोडोरा उसकी हिफाजत के लिए जाग रही थी। ये जुल्म था, सरी जुल्म। न जाने उसे किस जुर्म की सजा मिल रही थी। उसका दिल रो रहा था। उसकी नजरें तातार पर मरकूज थी और वो खुद फरियाद मुजस्सम बनकर रह गई थी। तातार भूखा है, गोश्त अभी तक जू का तू रखा है। वो उठी, अभी तक बाज अंगारे रोशन थे। उसने आग जलाई, गोश्त भूना, तातार को उठाया, उसे भी खिलाया, खुद भी खाया, मगर खामोशी के साथ। तातार खाकर दोबारा लेट गया और थियोडोरा कुछ गुनगुनाने लगी। चांद के साथ साथ उसकी आवाज भी बुलंद होती चली गई। फरियाद की जो आग नगमे में मुंतकिल होकर थियोडोरा की रूह की गहराइयों से निकल रही थी, वो दोबारा आग बनकर तातार की रूह को झुलसाने लगी।
तातार थियोडोरा को यूँ गाते देखकर खामोश न रह सका। उसे थियोडोरा से ऐसी मोहब्बत थी जो किसी आईनो आदाब की पाबंद न थी। वो उठ बैठा और चिल्लाकर कहा, मुझे बाज़ चीज़ों से जिनमें गाना भी शामिल है, सख्त नफरत है। थियोडोरा भड़क उठी। तातार की गुस्ताखियाँ हद से बढ़ती जा रही थी। उसे चिल्लाकर कहा, मुझे तुम्हारी नफरत की कोई परवाह नहीं, मैं गाऊँगी। मैं तुम्हें गाने नहीं दूँगा। तुम मेरा क्या बिगाड़ लोगे? मैं तुम्हारा गला गोंद दूँगा। थियोडोरा खामोश हो गई। उसने तातार को ऐसी नज़रों से देखा जो तमाम तर मोहब्बत और तमाम तर इज्ज़ के रूप में तब्दील हो गई थी। उसने लम्हा भर खामोशी के बाद कहा, सच? तातार ने उसे देखा। चांदनी ने थियोडोरा के हुस्न को निखार दिया था। उसकी आँखों से मोहब्बत के सोते फूट रहे थे और तातार सोच रहा था, ये कैसी औरत है? सर से पाँव तक मोहब्बत ही मोहब्बत। वाकई उसे आज तक औरत देखी ही ना थी। और अगर देखी भी थी तो समझ न सका था। हसूसियत के साथ थियोडोरा को समझना उसकी इस्तिदाद से बाहर था। वो उसकी नज़रों की ताब न ला सका और उसे जवाब दिए बगैर आँखें बंद करके लेट गया। थियोडोरा ने आहिस्ता से कहा, तुम बड़े जालिम हो। मुझे शुरू ही से जालिम दिखाई देते थे। तुम्हारा हाथ पकड़कर मैंने बहुत बड़ी गलती की है। ऐसी गलती जिस पर उम्र भर पछताती रहूँगी। मुझे अफसोस है। अभी कहाँ? तुम उम्र भर अफसोस करते रहोगे। मैं दुआ करती हूँ, तुम उम्र भर अफसोस करते रहो। सुबह तातार की आँख जल्द ही खुल गई। वो उठ बैठा। उसे तेज़ी से अपने इर्द गिर्द निगाह डाली। थियोडोरा चट्टान के नीचे सो रही थी। मीठी नींद के इस आलम में वो कितनी हसीन नज़र आ रही थी। गुज़श्ता रात के वाकयात एक एक करके उसके जहन में उभरने लगे। उसने थियोडोरा से ज़्यादती की थी। उसे नदामत सी महसूस होने लगी। वो थियोडोरा से माफ़ी मांगना चाहता था। वो उसके पाँव पड़कर उससे रहम की दरख्वास्त करना चाहता था। थियोडोरा ने उसे जो मोहब्बत अमेज बददुआ दी थी, उसके अल्फाज तातार के कानों में गूंजने लगे। वो उठ बैठा और थियोडोरा के करीब आकर बैठ गया। सुबह के ताज़ा दम झोंके थियोडोरा के सुनहरी बालों को परेशान कर रहे थे और मुश्कबार जुल्फों की इस बरहमी ने उसके हुस्न का वकार बामे अरूज पर पहुँचा दिया था। घोड़ा तातार को देखकर हिनहिनाने लगा। वो समझता था जैसे उसका सफ़ार सफ़र के लिए तैयार हो रहा है। वो अपने सवार को यकीन दिलाना चाहता था कि मैं भी आगे बढ़ने के लिए बेताब हूँ। वो ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पर पाँव मारने लगा। थियोडोरा घोड़े की हनहनाहट और तेज से टापू की आवाज़ से घबराकर जाग उठी। नींद ने उसकी तबीयत बहाल कर दी थी और रात के वाक़े का कोई असर महसूस न होता था। वो तातार को अपने सरहाने बैठा देखकर शोही से मुस्कुराने लगी। सुबह सादक की फरहतों में थियोडोरा की मुस्कुराहट तातार को एक ऐसा पैगाम दे रही थी जिसे समझकर वो मुस्कुरा दिया। दोनों ने एक दूसरे को देखा, दोनों की नज़रें झुक गईं और दोनों के चेहरों पर जो मुस्कुराहट खेल रही थी वो जवान होती चली गई। तातार सोचने लगा, वो किससे माफ़ी मांगे, किससे रहम की दरख्वास्त करे, क्यों करे?
उसका मौरूसी कोहिस्तानी वकार तड़प उठा। उसके खानदान ने तो चीन, ईरान और तुरान के शहंशाहों से भी रहम की दरख्वास्त न की थी। वो एक औरत से क्यों माफ़ी मांगे? वो उठा और घोड़े की तरफ बढ़ा। उसने घोड़े के सर पर हाथ फेरा। थियोडोरा को आसूदा ख्वाब देखकर उसके दिल में मोहब्बत भरे जज्बात का जो तूफान उठा था, वो उसका रुख घोड़े की तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहा था। उसके वो महसूसात जो थियोडोरा के कदमों में तस्कीन तलाश करना चाहते थे, उसने अब अपने इजहार का एक और जरिया ढूंढ लिया था। उसने घोड़े को पानी पिलाया। थियोडोरा तैयार हो चुकी थी। जब तातार अपना बिखरा हुआ सामान समेट रहा था, थियोडोरा जीन की तरफ बढ़ी, जिसे देखकर तातार घोड़े के करीब आ गया। उसने थियोडोरा के हाथ से जीन लेते हुए कहा, आप क्यों तकलीफ करती हैं? ये गुलाम किस लिए है? थियोडोरा ने कनखियों से तातार को देखा। शायद वो ये कहना चाहती थी कि कल रात वाला सबक बहुत है, जिसे उम्र भर याद रखूंगी, मगर उसने मुस्कुरा कर कहा, मिलजुल कर होने वाला काम बहुत अच्छा होता है। सच? तातार ने घोड़े पर जीन कसते हुए कहा और थियोडोरा ने इस बात में सर हिला दिया। जीन कसने के बाद तातार ने मैदान के उस हिस्से पर एक सरसरी सी निगाह डाली, जहां उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे सुहानी, हसीन और पुरमसरत रात गुजारी थी। उसने सरसरी तौर पर अपने मुख्तसर से सामान का जायजा लिया और फिर तेज़ी से अपना कमरबंद टटोला, बांसुरी निकाली, उसे देखा और दोबारा कमरबंद में उड़स लिया। थियोडोरा ने एक तंज अमेज मुस्कुराहट के साथ कहा, मैं तो ये समझती थी जैसे तुम अपना पेश कब्ज ढूंढ रहे हो। अकेला पेश कब्ज जिंदगी भर के लिए काफ़ी नहीं है, कभी कभी नाजुक सहारों की भी बड़ी ज़रूरत पेश आ जाती है। थियोडोरा ने चौंक कर तातार को देखा। वो जिस हसीन नौजवान को महज एक दुरुस्त किस्म का तातारी महसूस करके अफसोस करती थी, उसका दिल लतीफ़ जज्बात से खाली न था। वो ज़िंदगी के नाजुक सहारों से वाकिफ़ और उन्हें इस्तेमाल करना जानता था। किसी सरूर आगही ख्याल ने थियोडोरा के महसूसात में चुटकी ली। उसे लम्हा भर के लिए अपनी आंखें बंद की। वो इस ख्याल की लज्जत से लुत्फ उठाना चाहती थी, ज़्यादा से ज़्यादा लुत्फ। उसकी सारी ज़िंदगी तूफ़ानी थी। उसे आज तक सुकून का एक सानिया भी नसीब ना हुआ था। उसके पीछे शिकस्त खुर्दा बल्कान और सारे यूरोप की कुचली हुई फौजी कुव्वत दम तोड़ रही थी और उसके सामने एड्रीना था, जहां उसकी दम तोड़ती हुई कुव्वत की तजहीज़ व तकफ़ीन के इंतज़ामात हो रहे थे। कुस्तुनतुनिया और एड्रीना के दरमियान ज़िंदगी और मुसर्रत खामखा उसकी ठोकरों में आ गई थी और उसे ठुकराना उसके बस में ना था। वो आखिर एक औरत थी।
हसीन और जवान औरत, उसे खुशी थी कि उस वक्त तक उसके जहन में ना तो हनियाड़ी का धुंधला सा अक्स मौजूद था, ना कैसर का। रहा तातार तो वो एक आम आदमी था, उसकी मायूस खुशियों का हामिल। वो ज़रूरत के वक्त उससे खुशियाँ हासिल कर सकती थी और अपनी मर्ज़ी से हाथ के हल्के से इशारे पर हमेशा हमेशा के लिए अपनी नज़रों, अपने दिल, अपने दिमाग की दुनिया से निकाल भी सकती थी। तातार एक खिलौना था, थियोडोरा की दर्दनाक फुर्सतों का खिलौना, और उसे ये खिलौना अज़ीज़ था। सच पूछो तो इस बड़ी पूरी दुनिया में, जज्बात और महसूसात और हुस्न शबाब की दुनिया में थियोडोरा के पास अपने अजीम मकसद हयात और हकीर सहराई खिलौने के अलावा और था ही क्या। वो उससे खेल सकती थी, वो उसे तोड़ भी सकती थी। तातार एक बेजरर बच्चे की तरह थियोडोरा के सामने मुस्कुरा रहा था। उसने एक हाथ में लगाम और दूसरे में रकाब थाम रखी थी। वो थियोडोरा को सवार होने का इशारा कर रहा था और थियोडोरा अपने मकसद हयात की तकमील के इस इंतहाई दुश्वार गुजार और ख़तरनाक रास्ते में तातार जैसे बंदा बेदाम पर कामिल फतह पाने की खुशी से झूमने लगी। उसने सवार होने से पहले तातार को देखा, एक सभी कोहिस्तानी चेहरा जो ज़िंदगी के अंदेशों और शकूक के मनहूस दागों से बिल्कुल साफ था, जिसे उमंगों और वलवलों की सुरही ने वो हुस्न रानाई अता की थी, जिससे यूनान के अजीम फनकारों के संगीन मुजस्मे और गैर फ़ानी कागज़ी शाहकार भी महरूम थे। अजीब बेख्तियारी के आलम में थियोडोरा की नज़रें इस तरह तातार की नज़रों में पेवस्त हो रही थी, जिस तरह बुलंद पहाड़ी नदी नाले चिंगाड़ते हुए समुंदर की गहराइयों में मादूम हो जाते हैं। थियोडोरा को महसूस होने लगा, गोया उसका सारा वजूद, उसका हुस्न शबाब, उसकी उमंगें, उसके अरमान और बजाते खुद उसका मकसद हयात दरख्तों पर बारिश के कतरों की तरह टप टप नीचे गिरने के बाद तातार की आंखों में एक तूफ़ानी समुंदर और एक होलनाक सैलाब में बतदरीज मादूम होता चला जा रहा है। कार्डिनल का तकद्दुस, हनियाड़ियों की जांबाजी और कैसरों का जाहो जलाल इन आंखों में गोते खा रहा था। मौत और हयात के दरमियान आखिरी गोते। थियोडोरा सोचने लगी, क्या तातार वाकई एक ऐसा खिलौना है जिसे वो खेल सकती है, जिसे वो तोड़ सकती है? उसके जहन के धुंधले पर्दे पर रात के वाकयात की मुबहम याद उभरने लगी थी। जो वहशी नौजवान कल रात उसका गला घोटने के इम्कानात ज़ाहिर कर रहा था, वो इस वक्त गुलाम की तरह रकाब थामे उसके इंतज़ार में था कि वो घोड़े पर सवार हो। ये तातार कौन था? थियोडोरा के जहन में आग ही तो सुलग उठी। उसे सोचना छोड़ दिया। उसकी नज़रें झुक गईं और उसके दिल में एक खामोश आ निकली, जिसका धुआं एक बारीक पर्दे की तरह उसके और तातार के दरमियान हायल हो गया। तातार थियोडोरा को शक की नज़रों से घूरता हुआ कह रहा था, नवाबजादी सवार हो जाइए, हमें बहुत दूर जाना है।
दोपहर के वक्त थकान, भूख, प्यास और गर्मी की शिद्दत से निडाल होकर थियोडोरा ने दरिया के किनारे एक घने दरख्त के नीचे तातार को रुक जाने का इशारा किया। दोनों नीचे उतरे। थियोडोरा ने अपने आप को सब्जे पर गिरा दिया। तातार ने घोड़ा बांधा, खाना निकाला और उसके सामने रख दिया और फिर मशकीजा लेकर दरिया की तरफ बढ़ा। थियोडोरा लेटे लेटे उसे देख रही थी। जब वो थियोडोरा के करीब आया तो उसने पानी के लिए हाथ बढ़ाया और ज़रा देर आराम करने के बाद जो कुछ उनके पास मौजूद था उसे खाने लगे। थियोडोरा के जी चाहता था कि रात यही बसर की जाए, वो बहुत थक चुकी थी। खाने के दौरान थियोडोरा की नज़रें शुमाल मगरबी कोहिस्तान की चोटियों पर लगी हुई थीं। अचानक उसे पहाड़ के दामन में फलक बोस मीनार और गुंबद दिखाई दिए, जिन पर सूरज की किरणें निछावर हो रही थी। उसे खाने से हाथ खींच लिया। जरा देर पहले जो हस्तगी वो महसूस कर रही थी वो काफूर हो गई। तातार हैरत से थियोडोरा को देख रहा था। जहां थियोडोरा की नर, नर, नजरें मरकूज थीं, वहां अब तातार की नजरें भी मरकूज हो चुकी थी। उसे थियोडोरा के कंधे के ऊपर से देखते हुए कहा, एड्रीना। थियोडोरा ने तातार को देखकर कहा, हाँ एड्रीना। तातार खाना नजर अंदाज करते हुए खड़ा हो गया। थियोडोरा ने पूछा, क्यों? चलिए, मंजिल हमारी राह देख रही है, वो भी खड़ी होगी। मंजिल को इस कदर करीब देखकर इन दोनों के हौसले बुलंद हो गए। थियोडोरा ने घोड़े की तरफ बढ़ते हुए कहा, अगर ये एड्रीना है तो चलो, हम शाम से पहले पहले वहां पहुंच जाएंगे। एड्रीना अगरचे बहुत दूर था, मगर उन्होंने चलना शुरू कर दिया। वो बिल्कुल ताज़ा दम मालूम होते थे। उनकी रफ्तार बहुत तेज थी। घोड़ा उनकी उमंगों का साथ दे रहा था। एड्रीना के मज़ाफ़ात से मवेशियों के गल्ले शहर की तरफ जाते हुए जिस कदर गर्द गुबार उड़ा रहे थे, वो कोहर की तरह शहर के इर्द गिर्द छा रहा था। कोहिस्तान के पस मंज़र में एड्रीना के मरबरी गुंबद और मीनार रोशनी के मीनारों की तरह चमकने लगे थे। दोनों शहर के करीब पहुंच गए। तातार एड्रीना के किले को कुकामत दीवारों और ऊंचे ऊंचे बुर्ज देख रहा था। वो महवियत के आलम में उनकी तरफ बढ़ रहा था, लेकिन थियोडोरा ने उचक कर उसके हाथ से लगाम ले ली, घोड़ा रोका और चारों तरफ शहर को मुख्तलिफ जावियों से देखने लगी। तातार उसे हैरत से देख रहा था। थोड़ी देर के बाद थियोडोरा ने एड्रीना के बाहर शहर से किसी कदर दूर शुमाली कोने में एक इमारत की तरफ इशारा करते हुए कहा, हमें उधर जाना है। तातार ने कुछ सोचकर कहा, नवाबजादी, इससे पहले भी एड्रीना तशरीफ ला चुकी हैं। थियोडोरा ने महसूस किया, तातार बड़े ही तजर्बाकार नानों से उसका दिल कुरेद रहा है। उसने उसके चेहरे पर नजरें गाड़ते हुए कहा, नहीं, लेकिन मुझे जिस जगह क़याम करना है उसका धुंधला सा नक्शा मेरे जहन में मौजूद है और मैं आपकी जहनी सलाहियतों की दाद देता हूँ, तातार ने अकीदत से झुकते हुए कहा। थियोडोरा ने उसकी दाद तहसीन का कोई जवाब न दिया, अलबत्ता उसने हंसने की नाकाम कोशिश की और फिर वो किसी गहरी सोच में डूब गई। तातार ने घोड़े को उस पगडंडी पर डाल दिया जो थियोडोरा की बताई हुई इमारत की तरफ जा रही थी।
एड्रीना के मज़ाफ़ात जंगल जन्नत की तरह सरसब्ज़ शादाब थे। वो इधर उधर देखते हुए आगे बढ़े। जब वो इस इमारत के करीब पहुँचे, जिसकी तरफ़ थियोडोरा ने इशारा किया था तो ततार उसे गौर से देखने लगा। ये एक बहुत बड़ी किलानुमा पथरीली इमारत थी, जिसके चारों तरफ़ दूर दूर तक बागात का सिलसिला फैला हुआ था और बागात के दरमियान बल खाती हुई कई नदियाँ खामोशी से बह रही थी। इन नदियों पर पुख्ता और खूबसूरत पुल बने हुए थे, जिन्हें न सिर्फ़ तातार हैरत और ताजुब से देख रहा था, बल्कि थियोडोरा भी मरूब नज़र आती थी। एड्रीना के मजाफात के सामने कुस्तनतुनिया और बुढ़ा के शाही महल और शाही बागात कोई हैसियत न रखते थे। बेशक एड्रीना उस वक्त यूरोप का हसीन तरीन शहर था। सेंटा मेरीना। थियोडोरा के लब हिले। अगरचे उसने ये नाम बहुत ही आहिस्ता लिया था, मगर उसे तातार सुन चुका था। ये किलानुमा इमारत भी सैन क्रिस्टीना सैन क्रिस्टीना और हानका जोसफिया की तरह एक हानका थी। हानका है सेंटा मेरीना। ये नाम तातार के जहन की लोह पर नक्श हो गया। जब वो आखिरी पुल पार करने के बाद सेंटा मेरीना के कुशादा मैदान में पहुँचे तो कई राहब और नन्हे अपने महसूस ढीले लाले लिबास में बाहर निकल आईं। वो थियोडोरा को और थियोडोरा उन्हें मुस्कुरा मुस्कुरा कर देखने लगी। जब थियोडोरा ने अपना घोड़ा हानका के सामने सदर दरवाजे पर रोका तो सेंटा मेरीना का बिशप स्याह लिबास पहने बरामदे में से झांकने लगा। वो थियोडोरा को देखकर बाहर निकल आया, जिस कदर राहब और नन्हे बरामदे से जमा हो चुकी थी। उन्होंने एक तरफ़ हटकर बिशप के लिए रास्ता छोड़ दिया। बिशप को देखकर थियोडोरा तेज़ी से नीचे उतरी। बिशप ने थियोडोरा के करीब पहुंचकर एक महसूस अंदाज में अपना हाथ उठाया, जिसे देखकर बिशप भी मुस्कुरा दिया और थियोडोरा भी। दोनों एक दूसरे की तरफ़ बढ़े और बड़े ही तपाक से हाथ मिलाया। तातार घोड़े की लगाम था में ये सब कुछ देख रहा था। बिशप ने थियोडोरा को हानका में दाखिल होने का इशारा किया। वो दरवाजे पर रुकी। बरामदे में कदम रखने से पहले झुकी। हाथ से अपने कंधे और सीना छूकर सलीब का निशान बनाया, फिर अंदर दाखिल हो गई। बिशप ने हानका की अंदरूनी दुनिया में कदम रखते ही थियोडोरा से पहली बार बात की। नवाबजादी, आपने खूब इंतज़ार दिखाया। थियोडोरा ने माजरत करते हुए कहा, बहुत ही लंबा और थका देने वाला सफ़र था मुकद्दस बाप। हाँ कुस्तंतुनिया से एड्रीना बहुत ही दूर है, मगर मैं तो बोडा से एड्रीना आई हूँ। ओ हाँ। बिशप ने किसी कदर मुतासर होते हुए कहा, वाकई, आप तो बहुत ही दूर से आ रही हैं। जब थियोडोरा बिशप के कमरे में दाखिल हुई तो एक हसीन नौजवान, जो अपने हदोहाल के एतबार से रोमी मालूम होता था, थियोडोरा के इस्तकबाल के लिए सरोकत खड़ा हो गया। उसकी नज़रें थियोडोरा के चेहरे पर थीं। बिशप ने नौजवान की तरफ़ इशारा करते हुए थियोडोरा से कहा, कलीसा की इस जमात का कायद, जो एड्रीना में आज़ादी की पुरअमन जंग लड़ रही है, थियोडोरा झुकी और मुसाफिर के लिए अपना हाथ बढ़ाया, जिसे रोमी नौजवान ने बड़ी ही बेताबी से थाम लिया। बिशप ने कहा, नवाबजादी थियोडोरा, जो आज़ादी की इस खामोश जंग में नई रूह फूंकने आई है। रोमी नौजवान ने बड़ी ही हवसनाक बेबाकी के साथ थियोडोरा का हाथ चूमा और झुकते हुए बोला, मुझे अरितूस कहते हैं। बिशप ने थियोडोरा को कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए कहा, अरितूस ने अपनी फितरी जहानत और खुदावंद यसू मसीह की बरकत से एड्रीना में ऐसा महफूज और बुलंद मुकाम हासिल कर लिया है कि दुश्मन उसकी तरफ बुरी नज़र से देखने की जुर्रत भी नहीं कर सकता। ये उस हरबी मदरसे के नाज़िम है जिसे नौजवान सुल्तान मोहम्मद ने जदीद तुर्क फ़ौज की तरबियत के लिए बिल्कुल हाल ही में तामीर कराया है। अब आपको अरितूस के साथ मिलकर काम करना होगा। थियोडोरा ने एक बार फिर अरितूस को देखा और अरितूस ने कहा, मेरे पास इस कदर वक्त नहीं कि आपसे तफसील के साथ बातचीत कर सकूं। मैं यहाँ आज़ादी से आ जा नहीं सकता। एक मर्तबा आपके मुतल्लिक दरियाफ्त करने के लिए आया था और दूसरी मर्तबा आज फिर बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँचा हूँ। मेरा यहाँ आना जाना ख़तरे से खाली नहीं। हाँ, हम एड्रीना में एक दूसरे से आज़ादी के साथ मिल सकते हैं और आइंदा हमारी मुलाकात एड्रीना में ही होगी, जिसकी तफसीली हदायत बिशप की तरफ से बहुत जल्द आपको दी जाएंगी। इस वक्त मेरा सबसे बड़ा काम ये दरियाफ्त करना था कि आप पहुंच गई हैं या नहीं। आपको एड्रीना में देखकर बेइंतहा खुशी हुई। इब्तदाई तौर पर मैं आपको ये याद दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ बड़ी एहतियात और होशियारी के साथ काम करना होगा। हाँ, मैं पूछ सकता हूँ, नवाबजादी के साथ वो दूसरा शख्स कौन है? मेरा खिदमतगार। मगर अब नवाबजादी को अपनी खिदमत आप करो के असूल पर अमल करते हुए कल सुबह से पहले पहले अपने खिदमतगार को रुखसत करना होगा। थियोडोरा ने अपने जज्बात पर कब्जा बहाल रखते हुए कहा, कहाँ? यहीं कहीं। अरितूस ने कहा, मुझे यकीन है कि नवाबजादी को अपने खिदमतगार पर हर तरह भरोसा होगा। आपका ख्याल दुरुस्त है, थियोडोरा ने जल्दी से कहा। तो फिर घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, उसे तुर्क फौज में शामिल हो जाने का मशवरा दीजिए। सुल्तान ने इस इन दोनों फौज में जिस तौसी का मंसूबा तैयार किया है उसे उसमें फ़ौरन भर्ती कर लिया जाएगा। थियोडोरा तातार के मुतल्लिक दूसरों के मुंह से ऐसी बातें सुनना बर्दाश्त न कर सकती थी और फिर अरितोस को तातार के मुतल्लिक इस तर्ज पर सोचने की क्या ज़रूरत है? वो मेरा खिदमतगार है, उसके मुतल्लिक मुझे सोचना चाहिए। थियोडोरा अपना दिल टटोलने लगी। क्या उसे अरितोस की निस्बत तातार ज़्यादा अजीज़ है? कहीं वो अपनी कमज़ोरी छुपाना तो नहीं चाहती? तातार के जिक्र से अरितोस कहीं उसके जज्बात और महसूसात की दुनिया में किसी चोर दरवाजे से झांकने की कोशिश तो नहीं कर रहा?
अब उसकी ये ख्वाहिश थी कि किसी तरह ये मौजू बदल जाए। उसे जल्दी से तुर्क फौज में तौसी, जदीद जंगी किस्म के साजो सामान की तैयारी और एड्रीना के खूबसूरत मकामात की बातें शुरू कर दी और ये सिलसिला कलाम देर तक जारी रहा। शाम के धुंधलके रात की तारीकी से बदलने लगे। अरितोस ने रुखसत तलब की तो थियोडोरा को पहली बार तातार का ख्याल आया, जिसे वो हानका के बरामदे के सामने छोड़ आई थी। वो अरितोस को रुखसत करने बरामदे तक उसके साथ आई थी। चारों तरफ़ तातार को देखा, मगर वो मौजूद ना था। थियोडोरा को यूँ महसूस हुआ जिसकी जैसे उसकी सारी ज़िंदगी सेंटा मेरीना की तरह खामोश और तारीक हो गई। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुँचा।